जैसर कृष्णा दोस्तों सूरे ग्रहन 2022 अक्टबर में लगने जा रहा है सूरे ग्रहन ये छे रासवाली हो जाएं साब्धान सूरे ग्रहन 2022, साल 2022 का दूसरा सूरे ग्रहन अक्टबर में लगने जा रहा है यानि 25 अक्टबर को लगने जा रहा है सूरे ग्रहन भारत में दिखाई देने वाला इस साल का पहला सूरे ग्रहन होगा साल का पहला सूरे ग्रहन 30 अप्रेल को लगा था जो भारत में द्रिश्य नहीं था अक्टुबर का सूरे गरहन चार गंटे तीन मिनट का होगा इसका असर सभी रासियों पर देखेगा जो तीस आसर के अनुसाद इस सूरे गरहन का नकारात्मक परभाव छह रासियों पर जादा देखेगा इस दोरान सूरे तुला रासि में होंगे यानि इस सूरे गरहन का सबसे ज़्यादा असर तुला रासियों जातकों को मिलेगा आए जानते हैं कौन है वो रासियां पहली रासि है तुला रासि तुला रासि में सूरे गरं लगने से इस रासि पर सबसे ज़्यादा असर पड़ेगा इस रासि के लोगों को इस अउदी में आर्थिक नुक्षान हो सकता है तुला रासि के लिए सूरे गरं सबसे कस्टकारी होने वाला है दूसरा है मिथुन रासि मिथुन रासि के जातकों को अपनी वजट का विसेश द्यान रखना होगा इस दोरान मिथुन रासि के जातकों के खर्च में वरोर्ति होने वाली है आए भी कम होगी, साथ ही हर काम को करने में आप को देरी आएगी, यानि काम बहुत मेनसे बनेगे, जीवन साथी के साथ सम्मणों में खटास रहेगी तीसरी है विरिसरासी विरिसरासी के लोगों को इस समय अपनी सहत का विशेश ख्यार लगना है और इस समय अपनी खानपान को लेकर भी बहुत सतर प्रहना है साथ ही आपको किसी को लेकर चिंता भी जदा सकती है जिस बाद से आप प्रेशान रहेंगे उस बाद के किसी से सांजा नहीं करना है चोटी रासिये ہے कन्यारास कन्यारासि के लोगों को कि आर्ठिक इस्थिते पर देखने को मिलेगा इस समय आको कापी साव्दान आर्ठिक समस्याओं का सामना करना पड़ेगा इसलिए समय निवेश करने से पहले किसी विशेशग्य की सलाह अवसले पांचमें रासी ब्रिश्चिक रासी सुरे गरान का ब्रिश्चिक रासी के जात्मों की आर्थ के स्टित को प्रभावित करेगा इस समय आपको धनहानी होने के भी संभावना है इसलिए आपको अपने खर्चे पर कंट्रोल करने की ज़रूरत है इस समय निवेश करने से ज़्यादा शाधन रहें आखरी और छटी रासी है मकर रासी मकर रासी के जातोकों की सिहत वाग सूरे गरह का असर सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगा इस दोरान आप काफी विमार रह सकते हैं इस रासी को लेकर आपके मन में भैवी है किसी बात को लेकर कि आपके मन में भैवी है उत्पन होगा इस समय आपको धर्यवान दहेने के आओ सकता है उपाय हम आपको बता दें कि इस समय सबसे ज़्यादा करें जैसे गेहु गुड मसूर तांबे का दान करें इस तना हो सके और सबसे सुब आपके लिए यही रहेगा इसके अलावा आप आदित्य हिर्दे इस्तोत्र का पाड़ कर सकते हैं साथ ही अपने गुरू का मंत्र जाब भी कर सकते हैं तो दोस्तों यह हमने सुरे गरहन 2022 अक्टबर माह में लगने माला इससे संबनित जानकार जी आशा आपको यागी पसंद आएगी इस पसंद आए लाइक से सस्क्राइब जरूर करें जैसे किसना